सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम Dhananjai है। इस वीडियो में हम लोग आज बात करने वाले हैं कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक की, जिससे आप शायद अभी तक आपके दिमाग में आ चुका होगा, ये तो मेरी गारंटी है। कई लोग आपको सजेस्ट भी कर चुके होंगे। कई बार जब ज़्यादा स्टडी करते हैं Investment के लिए, Mutualfund के लिए या सीधे इंडेक्स Investment, तो ये बातें अपने दिमाग में आती हैं। S I P, systematic investment plan, इस पे बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी हैं। मैं भी इस पे काफ़ी काम करता हूँ क्योंकि इस टाइम ये बहुत बूमिंग एरिया है जहाँ पे हर कोई पैसा डालना चाहता है, क्योंकि ये लगभग लगभग 12 से 15% के बीच में अगर आप बहुत ज़्यादा you know बहुत अग्रेसिव प्लान में नहीं डाल रहे हैं तो भी आपको रिटर्न मिलता है। तो अब एक क्वेश्चन आता है कि क्या हम अपने पैसे को Monthly जो डालते हैं उससे ये बेनिफिट होता है कि रिस्क कम हो जाता है, मार्केट का उतार चढ़ा चढ़ाव का जो जोखिम होता है वो कम हो जाता है। क्योंकि मान लीजिए आपने लमसम डाल दिए और उस टाइम मार्केट ऊपर है, तो अब उसके बाद मार्केट नीचे चला गया और अगले छः महीने तक रहा, सपोज खुदा ना करे, भगवान ना करे ऐसा हो, लेकिन फिर भी अगर ऐसा हो तो आपको डर रहता है कि आपका जो कैप है, आपका जो पैसा है वो नीचे चला जाएगा। Monthly में क्या होता है कि आपने अभी डाला, फिर एक महीने बाद डाला, फिर अगले महीने, फिर अगले महीने एंड सो ऑन, तो आपको लगता है जो मार्केट का उतार चढ़ाव है उसको बैलेंस कर लेता है। आपकी जो एनएवी होती, नेट एसेट वैल्यू, तो वो बेसिकली उसी हिसाब से एडजस्ट हो जाता है। तो अब आ जाते हैं कि क्या कभी आपने सोचा है कि अगर हम Weekly सिस्टमेटिक Investment प्लान करते हैं या डेली करते हैं तो उससे हमें क्या फ़ायदा होता है। इस पे मैं वीडियो ये पूरा लेके आया हूं विद प्रूफ और विद लॉजिक। इसमें मैं आपको एड ऑन कुछ इंफॉर्मेशन देने वाला हूं कि ये Nifty50 Stock क्या होता है। इसमें मैं बताने वाला हूं NIFTY MIDCAP150 क्या होता है, इसका एक फंड जो आता है, और निफ्टी SMALL CAP 250 ये कौन सा फंड होता है, इसके बारे में हम लोग आज जानेंगे डिटेल में। और आगे बढ़ने से पहले मेरा एज यूजुअल रिक्वेस्ट होगा कि चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा, और वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा और शेयर भी करिएगा। बहुत सारे वीडियोस बना रहा हूँ, लॉजिकल, इंफॉर्मेटिव, रिकमेंडेशन नहीं होता, आप देखेंगे तो आपको अच्छा लगेगा। और प्लीज़ कमेंट भी करिएगा, उससे मुझे पता चलता है आपका फीडबैक क्या है, आप क्या चाहते हैं। तो चलिए हम लोग बात करते हैं कि क्या-क्या फ़ायदे लोग सोच के ऐसा सोच रहे हैं कि क्या Monthly, डेली, उसके बाद Weekly हम एसआईपी डालें। अ, फ़ायदे तो यही है कि लोगों को लगता है उतार चढ़ाव और ज़्यादा एवरेज आउट हो जाएगा। तो चलो नुकसान की बात कर लेते हैं, फिर देखते हैं रिटर्न क्या आता है, वो डेटा मैं लेके आया हूँ। नुकसान ये है कि आ, सारी कंपनीज, you know, जितनी भी Mutualfund कंपनी है जो आपको अलाउ करती हैं एसआईपी करना, उनके पास आ, जो ऑटो डिटेक्टेड प्लान होता है लगभग Monthly ही होता है। आप डेट सेट कर दिया, अपने आप आपके अकाउंट से पैसा कट गया। Weekly और डेली नहीं होता।
तो इसमें आपको खुद लगना पड़ेगा एवरीडे बेसिस पे। अगर आप मिस कर गए तो आपको लगेगा एक छोड़ दिया आपने, तो रोज का एक काम आपका बढ़ गया, पहला नुकसान। दूसरा नुकसान होता है कि जब आप इसको रिकंसाइल करेंगे अपने अकाउंट के साथ टैक्सेशन के टाइम पे, तो बहुत सारे एंट्रीज हो जाएंगी, बहुत सारे एंट्रीज। साल भर के अगर Weekly करते हैं तो 52, डेली करते हैं तो 365, इतनी एंट्रीज आपके पास होंगी जो आपके सीए या आपके अकाउंटेंट मैनेज करने में उनको बहुत दिक्कत होगी। हालांकि कंपनियां आजकल कंसोलिडेटेड रिपोर्ट देती हैं, बट वो इतने पेज का हो जाएगा कि वो एक बड़ा बड़ा एक टेंशन वाला काम हो जाएगा। तो ये एक रह गया। दूसरा जो इसका रिजल्ट है वो भी बड़ा इनकरेजिंग नहीं है। तो मैं तीन रिजल्ट आपके सामने आज Share करने वाला हूं। एक तो मैं Share करने वाला हूं Nifty 50 index. Nifty 50 basically उन टॉप 50 कंपनियों के बारे में, आ, में पैसा लगाता है जो टॉप रैंक्ड है 1 टू 50 और जिनका मार्केट कैप सबसे ऊपर है 50वां है टॉप, मतलब मार्केट कैप के हिसाब से टॉप 1 टू 50 को हम Nifty 50 कहते हैं। उसके बाद एक NIFTY MIDCAP150 आता है। ये उन सारे मिड कैप कंपनीज का समूह होता है जो टॉप से 101, 101 से स्टार्ट होकर 251 तक जाती हैं, यानी मार्केट कैप के हिसाब से जो 101 से लेके 250 तक रैंक की कंपनीज होती हैं उसमें ये पैसा लगाता है। तो ये NIFTY MIDCAP150 कैप कहलाता है। उसके बाद Nifty small cap index fund, वो क्या होता है? वो मार्केट कैप के हिसाब से दो सौ इक्यावन, टू फिफ्टी वन से लेके 500 रैंक तक की कंपनीज में पैसा लगाता है। पिछले कुछ सालों में देखा गया है स्मॉल कैप काफ़ी अच्छा रिटर्न दे रहा है, मिड कैप उससे ऊपर, और, अ, उसके बाद जो Nifty 50 है वो तो देता ही है, लेकिन सबसे ज़्यादा small cap, then mid cap, then Nifty 50। अब बेसिकली रिटर्न इसलिए ज़्यादा देता है, वहाँ रिस्क भी ज़्यादा है। टॉप कंपनीज जो टॉप 50 वैल्यूएबल कंपनीज हैं उसमें रिस्क रिलेटिवली ना के बराबर होता है या होता है। तो अब आ जाते हैं कि क्या नुकसान इतने थे, फायदे भी कुछ हैं। आपको जान के बड़ी हैरानी होगी कि फायदे नहीं हैं। पिछले 10 साल का रिकॉर्ड देखा जाए, 1 अप्रैल 2013 से लेके 31 मार्च 2023 का ये जो रिकॉर्ड मैं आपके सामने लेके आया हूं, स्क्रीन पे भी मैं दिलवा देता हूं, ये Nifty 50 का टेंटेटिव टोटल जो रिलेटिव इंडेक्स है, total return index I should say TRI Nifty 50 का, वो डेली एसआईपी में 12.44% का रिटर्न दिया है और Weekly एसआईपी में 12.45 का रिटर्न दिया है, यानी 0.01% ज़्यादा, और Monthly एसआईपी में 12.44% का रिटर्न दिया Nifty 50 इंडेक्स। बताइए क्या फ़ायदा हुआ? कहीं कोई फ़ायदा नहीं हुआ, 0.01% का फ़ायदा हुआ Weekly में।
अब आ जाते हैं निफ्टी मिड कैप में देख लेते हैं। निफ्टी मिड कैप 10 साल में एवरेज रिटर्न दिया 16.35 अगर डेली एसआईपी कोई करता है, 16.36 अगर Weekly एसआईपी करता है, 16.32 अगर वो मंथली एसआईपी करता है। निफ्टी स्मॉल कैप देख लेते हैं यार, यहाँ पे भी ऊपर में भी कोई डिफरेंस नहीं है, थोड़ा सा point zero three, point zero two का डिफरेंस आया मंथली और डेली और Weekly में, बट आप हैसल फ्री थे। अब आ जाते हैं स्मॉल कैप पे, जो 250 स्मॉल कैप निफ्टी का फंड है। इसमें डेली में 13.31 का रिटर्न आया, Weekly में 13.32 का रिटर्न आया और मंथली में 13.29 का रिटर्न आया। यहाँ से देखा जाए तो निफ्टी मिड कैप में पिछले 10 सालों में रिटर्न ज़्यादा है as compare to small cap. हालांकि पिछले दिनों में स्मॉल कैप ही ज़्यादा है, लेकिन 10 साल में मिड कैप में ज़्यादा है। तो यहाँ भी कोई हार्डली डिफरेंस 0.02 का आया, लेकिन आप हैसल फ्री थे। तो मेरा रिकमेंडेशन है टेंशन फ्री होकर monthly S I P is the best way to you know enter into the mutualfund. कोई आपको मॉनिटर करने की जरूरत नहीं है। अच्छा फंड चूज करिए, अच्छी कंपनी चूज करिए, सो जाइए शांति के साथ और लंबे टाइम तक पैसे इन्वेस्ट करते रहिए और आपको रिटर्न मिलता रहेगा चंगा। आई होप समझ में आ गया होगा। So thank you very much, bye bye, take care.